Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, Reasoning Mentor at Abhimanu IAS, and this is the session for Abhyas 2.0, that is for Haryana Civil Services 2024. तो प्रीलिम का जो ये फास्ट ट्रैक बैच है, ठीक है, इसमें रीजनिंग के सेशन में आज हम डिस्कस करेंगे काउंटिंग फिगर। आपने प्रीवियस ईयर के अगर क्वेश्चन देखे होंगे तो उसमें आपको एक से दो क्वेश्चन आपको वहाँ पे देखने को मिले होंगे, ठीक है। तो अब हम इसमें आज हम टाइप्स डिस्कस करेंगे, ठीक है, किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, उनको अटेम्प्ट कैसे करना है, वो सभी हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो विद बेसिक कॉन्सेप्ट ये जो है वीडियो रहेगी। तो सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं, ये है हमारा सेशन काउंटिंग फिगर्स का, ठीक है, जो कि थर्टीन सेशन है। देखिए HCS Prelim के लिए जो फास्ट ट्रैक बैच है, ठीक है, इसको आप अवेल कर सकते हैं फॉर थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़। अगर ये देखें हम इसमें कि abhimanu IAS जो कि नंबर वन इंस्टीट्यूट है फॉर HCS prepration, इसने 41 प्लस सिलेक्शन दी है 2021 में, 27 प्लस सिलेक्शन है 2022 में, ठीक है। और आगे इसमें गिवन है इसमें कि कौन कौन से चीज़ें में इसमें कौन कौन सी चीज़ें इसमें इन्वॉल्व है। तो ऑफलाइन क्लासेस हैं, ऑनलाइन क्लासेस हैं, C set classes, PDF notes, test series, mentorship, ये सभी इसमें अवेलेबल हो रहा है, ठीक है। तो सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले बेसिक चीज़ को समझना है। देखिए गिवन क्या है यहाँ पे, इसमें गिवन है कि कितने तरह के इसमें टाइप ऑफ क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। रेक्टेंगल्स होते हैं, स्क्वायर्स होते हैं, ट्राइंगल्स, स्ट्रेट लाइंस, क्यूब्स, ठीक है। इवन इसमें आपको सर्कुलर सर्कल्स भी देखने को मिलेंगे, सर, काउंटिंग सर्कल्स। तो स्ट्रेट लाइन की अगर हम बात करें तो उसमें हमें सिंपली करना क्या होता है, ड्रॉ करना होता है फिगर को, ड्रॉ फिगर योरसेल्फ, और उसके बाद आप जो है स्ट्रेट लाइन को फाइंड आउट कर पाएंगे। सीधी लाइन को ड्रॉ करना है, कितनी उसमें लाइंस बन रही हैं, ठीक है। बाकी आपको इनमें कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा, तो आपको मैं क्वेश्चंस के थ्रू कॉन्सेप्ट बताऊंगा, वेरियस टाइप ऑफ क्वेश्चन इसमें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो कि रेक्टेंगल से है। अब देखिए ये जो फिगर सामने है इसमें आपको बहुत सारे यहाँ पे रेक्टेंगल दिख रहे होंगे, ठीक है। रेक्टेंगल के साथ में आपको यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है स्क्वायर के रिलेटेड भी कि कितने स्क्वायर बन रहे हैं, ठीक है। और उसमें ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि कितने इसमें सिर्फ रेक्टेंगल ही बन रही हैं, ठीक है। तो पहले हम टोटल रेक्टेंगल को फाइंड आउट करेंगे। देखिए सबसे पहले यहाँ पे अगर हम देखें तो इसमें ये एक सिंगल रेक्टेंगल है, इसके साथ में अगर मैं एक और जो है ऐड करता हूँ, इसके साथ में लगा दिए तो कितने रेक्टेंगल बन रही है, ये अभी तीन रेक्टेंगल बन रही है। कैसे आप देखेंगे इसको, ये एक रेक्टेंगल ये बन गई, ठीक है, सेकंड रेक्टेंगल ये बन रही है और कंबाइन करने पे भी एक रेक्टेंगल बनी, तो टोटल तीन बन रही है। तो काउंट करने का तरीका क्या है, जैसे कि अगर मैं एक और रेक्टेंगल इसमें ऐड करता हूँ तो इस तरह से आपने अगर सीधी लाइन होगी तो उसमें क्या करना है, उनको ऐड करना है। ऐड करके कितनी वैल्यू बन रही, ऐड करके बन रही है सिक्स, ठीक है। तो इसमें सिक्स रेक्टेंगल है। कैसे आपको बताता हूँ, एक दो तीन, सिंगल सिंगल तीन, एक बड़ी चार, दो ये छोटी वाले रेक्टेंगल बन रही है, एक ये एक ये, ठीक है। तो कितनी बनी इसमें, टोटल सिक्स बनी। अब यही चीज़ को अगर हम इसमें जो इस तरह से देखें जिसमें कि आपको कॉलम्स मिल रहे हैं ऊपर से नीचे, रोज मिल रही हैं लेफ्ट टू राइट, तो आप इसमें फाइंड आउट कैसे करेंगे। तो इसमें आपने क्या करना है, इसमें रोज को नंबरिंग दे देनी है। रोज की नंबरिंग है जैसे चार, कॉलम देखिए यहाँ पे कितने हैं, तीन, ठीक है। तो आपने क्या करना है, इनको ऐड करना है। ऐड करके वैल्यू क्या बन रही है, वन टू थ्री, थ्री और three six, six and four ten, तो टोटल टेन बन रहे हैं। और सिमिलरली यहाँ पे देखिए इसमें one plus two three, three plus three six, तो ये सिक्स बन रहे हैं। जो यहाँ पे नंबर्स मुझे मिल रहे हैं एडिशन के बाद, उनको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो टेन सिक्स जा सिक्सटी, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। अब देखिए थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करके मैं इसमें बताता हूँ आपको कि क्वेश्चन जो है आपको अगर इसमें कुछ और चीज़ें ऐड कर दी जाए, मान लीजिए यहाँ पे एक रेक्टेंगल इधर ऐड कर दी जाए, तो इसमें टोटल रेक्टेंगल्स कितनी बनेंगी। अब इस केस में टोटल हम सिक्सटी फाइंड आउट कर चुके थे, सिक्सटी है मेन बॉडी में, ठीक है। अब इस रेक्टेंगल को यहाँ से देखो, एक रेक्टेंगल तो ये बनी, इसी के साथ में एक ऊपर भी बन रही है और इसी के साथ में ये भी बन रही है और एक आपको इधर भी देखने को मिल रही है और सिमिलरली आपको यहाँ पे भी देखने को मिल रही है। तो कितनी बन रही है, आपने क्या करना है, अब नंबर नहीं लिखने हैं, अब आपने क्या करना है, सिंपली काउंट करना है, वन टू थ्री फोर फाइव, तो कितनी बनी, पांच रेक्टेंगल इसमें बनी, ठीक है। तो पांच क्या करना है, सिक्सटी में फाइव ऐड कर देंगे तो सिक्सटी फाइव रेक्टेंगल्स यहाँ पे बनेंगे, ठीक है। एक बार गो थ्रू जरूर करें क्वेश्चन को, ठीक है। क्वेश्चन में गिवन क्या है, रेक्टेंगल पूछा गया है कि स्क्वायर के पूछा गया है या ओनली रेक्टेंगल। ओनली रेक्टेंगल की बात करें तो ओनली रेक्टेंगल के लिए आपने याद रखना है total rectangles minus total squares. Total कितने स्क्वायर्स बन रहे हैं, तो टोटल जितनी भी रेक्टेंगल्स है उसमें स्क्वायर्स को माइनस कर देंगे तो हमारे पास ओनली रेक्टेंगल बनेगी, ठीक है। आपको मैं नेक्स्ट क्वेश्चन से इसको बताता हूँ, ठीक है। देखिए ये क्वेश्चन है नेक्स्ट, इसमें हमें काउंट करना है स्क्वायर्स को, तो कैसे काउंट करेंगे, वन One two three four, one two three four five six. देखिए फोर का मल्टीप्लाई सिक्स से, थ्री का मल्टीप्लाई फाइव से, टू का मल्टीप्लाई फोर से, ठीक है, और वन का मल्टीप्लाई थ्री से। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जो ये दो नंबर्स हैं इनका यूज़ नहीं हुआ तो उनको रहने दो, इनका यूज़ नहीं करेंगे। स्क्वायर्स को फाइंड आउट करना है तो क्या करेंगे, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। सिंपली क्या करना है, जो मल्टीप्ली यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन है उसको ऐड करना है, टू फोर ज़ा एट, ठीक है, और आगे देखिए वन थ्री ज़ा थ्री। अब ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये कर रहा है सिंगल स्क्वायर को रिप्रेजेंट, सिंगल। ये कर रहा है फोर जो स्क्वायर्स हैं उनको जो है ऐड करके इस तरह से पांच स्क्वायर जो हैं, चार स्क्वायर का जो है एक स्क्वायर बन गया तो एक स्क्वायर बन रहा है, ठीक है। तो इनको ये पंद्रह ऐसे होंगे छोटे स्क्वायर जो कि यहाँ पे बन रहे हैं, आठ स्क्वायर्स वो हैं जो कि नौ नौ को मिला के बन रहे हैं, ठीक है, और तीन स्क्वायर वो हैं जो कि सोलह सोलह को मिला के बन रहे हैं। तो टोटल कितने बने, देखिए इसमें ये बन गए ग्यारह, ग्यारह और पंद्रह छब्बीस, छब्बीस और चौबीस कितने बन गए पचास। तो ऑप्शन ए इसका आंसर बनेगा, ठीक है। ये आपको स्क्वायर्स को फाइंड आउट करनी है। अगर आपको यहाँ पे पूछ लिया जाए कि फाइंड आउट करो कि इसमें ओनली रेक्टेंगल्स कितने हैं, ओनली रेक्टेंगल फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे आप, टोटल जो है, टोटल रेक्टेंगल कितने बनेगी, देखिए यहाँ पे इनका एडिशन करके कितना बन रहा है टेन, और इधर इनका एडिशन करके कितना बन रहा है ट्वेंटी वन। अगर दोनों को मल्टीप्लाई करें तो दोनों को मल्टीप्लाई कर, करके बन रहा है दो सौ दस। ये बन गया आपके टोटल रेक्टेंगल्स। माइनस क्या करेंगे इसमें से, टोटल स्क्वायर जो है, टोटल स्क्वायर कितने हैं ये फिफ्टी। अगर मैं इसमें से 50 माइनस करूंगा तो देखिए दो सौ दस में से अगर 50 कम कर दिए जाएं तो एक सौ साठ जो होंगे इसमें आपको मिलेंगे, इसमें ओनली रेक्टेंगल्स, ठीक है। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आपको स्क्वायर से रिलेटेड है क्वेश्चन, स्क्वायर ही फाइंड आउट करना है इसमें, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन बनेगा तो स्क्वायर से बनेगा। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले मेन बॉडी में स्क्वायर्स को काउंट करना है, तो one two three four five, one two three four five, क्या करना है, फाइव है ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ठीक है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, और आगे है टू टू ज़ा फोर और वन वन ज़ा वन, ठीक है। ऐड करेंगे तो ऐड करके कितना बन रहा है, पच्चीस पाँच तीस, तीस और पंद्रह फोर्टी फाइव, ठीक है, फोर्टी फाइव बन रहा है, फोर्टी फाइव। अब आप देख सकते हैं इसमें छोटे छोटे स्क्वायर जो है यहाँ पे, ये चार को मिला के चार ये स्क्वायर्स हैं और एक ये बन रहा है, तो पाँच दस पंद्रह बीस, ठीक है। तो यहाँ पे बीस और बन रहे हैं, तो इसमें अगर मैं बीस ऐड करूंगा तो कितने बनेंगे, आई थिंक हमने यहाँ पे काउंटिंग थोड़ी गलत की है, तो देख लेते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे क्या बनेगा, इसमें 20 और बने तो 65 इसका आंसर बनेगा। देखिए यहाँ पे हमने थोड़ी एडिशन गलत कर दी थी, ये 55 आएगा एक्चुअली, 55 प्लस 20 that is 75, ठीक है, तो 75 ये बनेगा, तो 75 आपका ऑप्शन बी इसका आंसर बन रहा है। ठीक है, तो इस तरह से ये क्वेश्चन बनेगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन क्या गिवन है इसमें, इसमें भी हमें स्क्वायर फाइंड आउट करना है। तो इस क्वेश्चन में क्या करना है, आपने याद रखना है, इस तरह से आपको अगर इस तरह से फिगर बन रही है तो उसमें बनते हैं पांच, पांच स्क्वायर बनते हैं, पांच ही इस फिगर में बनेंगे, ठीक है, जिसमें कि ये कॉमन आ गया, पांच ही यहाँ पे बनेंगे जिसमें कि ये कॉमन आ गया, पांच ही इधर बनेंगे जिसमें कि ये कॉमन आ गया, ठीक है, तो ये तीन कॉमन है। और आगे देखिए इसमें भी पांच ही बनेंगे तो इसमें ये कॉमन आ गया, मतलब हमने इसको दो बार काउंट कर लिया। अब दो बार काउंट किया है तो क्या करना है, ये जो चार स्क्वेयर्स हैं दो बार काउंट है तो उनको क्या करना है, चार कम कर दो, तो टोटल कितने बने, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस। पच्चीस में से ये बीच के स्क्वेयर्स को रिमूव कर दो, इनको एक दो तीन चार, चार रिमूव कर दिया तो कितना आएगा इक्कीस, जो कि इसका ऑप्शन डी बन रहा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपको ट्राइंगल से रिलेटेड क्वेश्चन है। ट्राइंगल से आपने ध्यान रखना है कि किस तरह से काउंट करना है। देखिए ये ट्राइंगल बन रही है हमारे पास एक, ठीक है, बीच में से अगर मैंने लाइन लगा दी तो कितनी बन रही है, एक इधर बनी, एक इधर बनी, और जो बड़ी ट्राइंगल है एक और बन जाएगी। अगर मैं बीच में से एक और लाइन लगा देता हूँ और इधर भी एक लाइन लगा देता हूँ तो कितनी बन रही है, तो, तो ज़्यादा बने, काउंट करना मुश्किल हो जाएगा। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे नंबरिंग दे देनी है, नंबरिंग दे के इनको ऐड कर लो, ऐड करके कितना बना टेन। अब इसी तरह से इस क्वेश्चन को देखते हैं, one two three four five six, इनको ऐड करके कितना बन रहा है, ये बनता है ट्वेंटी वन। ठीक है, ट्वेंटी वन क्या आएगा, ऑप्शन बी इसका आंसर बनेगा। ये सिंपल आपको काउंट करना है ट्राइंगल को। बट अगर मान लो इस तरह से एक और ट्राई, एक इसमें मान लो एक और बेस बन जाए, इस बेस पे बन रही है इक्कीस, इस बेस पे भी कितनी बनेगी, one two three four five six, तो इस पे भी कितनी बनेगी इक्कीस। अब देखिए यहाँ पे आपको डिफरेंट क्वेश्चन एक और बन सकता है ऐसा भी कि इस तरह से ये तो इक्कीस बनी, यहाँ पे इस तरह से इसमें काउंट करने के लिए आ जाए तो कितने बनेगी, ऊपर भी यहाँ पे इक्कीस बन रही हैं, ठीक है, इसमें कितनी बनी वन टू थ्री फोर, इसमें कितनी बनी वन एंड टू, ठीक है, यहाँ पे बन रही है तीन, इसमें कितनी बन रही है, इसमें बन गई दस और ऊपर बनी इक्कीस, और इक्कीस और इक्कीस बयालीस, बयालीस प्लस दस बावन, बावन प्लस तीन कितने बन गई, पचपन ट्राइंगल बन रही है इसमें, ठीक है। तो ये एक सिंपल क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा अगर ऐसे इस फॉर्म में भी बन जाए, ठीक है, या तो सिंपल इस तरह से बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि यहाँ पे देखिए जो दो वर्टिसेस हैं वहां से कुछ यहाँ पे नॉर्मल्स निकल रहे हैं, इसमें जो एक परपेंडिकुलर्स यहाँ से चल रहे हैं। अब ये जो लाइंस है अगर दो नॉर्मल से निकल रही हैं, दो वर्टिसेस से निकल रही हैं लाइंस, तो ये आगे वाली लाइन को जो टच कर रही हैं, ठीक है, तो टच करके कितना बन रहा है, यहाँ पे आपने चेक करना है कि ये कितने बन रहे हैं, वन टू और थ्री, इसमें कितने बन गए यहाँ पे वन टू थ्री, मतलब क्या करना है थ्री का जो है इसमें क्यूब कर दो, थ्री बन रहे हैं तो थ्री का क्यूब कितना बना ट्वेंटी सेवन। डायरेक्टली आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे, ठीक है, कितने बनेंगे ट्वेंटी सेवन। मान लीजिए एक और क्वेश्चन है, जैसे कि सिंपल क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, एक सामने से एक इधर से लाइन है, तो कितने बनेंगे इसमें, इसमें बनेगी एक और दो, दो बन रहा है तो दो का क्यूब कितना बन रहा है, दो का क्यूब होता है एट, तो एट इसका आंसर होगा, ठीक है। मान लीजिए यहीं पे मैं इसमें इस तरह से ये तीन लाइन कर देता हूँ, इधर से भी मैं तीन लाइन कर देता हूँ, तो कितने बनेंगे इसमें देखिए यहाँ पे वन टू थ्री फोर, तो फोर का क्यूब कितना बनता है, फोर का क्यूब बनता है सिक्सटी फोर, तो इसका आंसर क्या आता है सिक्सटी फोर, ठीक है। आई होप आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट इसका समझ आया होगा। डायरेक्ट क्वेश्चन इस फॉर्म में आपको क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। अब जैसे कि ये क्वेश्चन है, तो अगर इस फॉर्म में क्वेश्चन है तो आपने सिंपली याद रखना है कि इसका आंसर कितना आएगा, इसका आंसर आएगा सिक्सटीन। कैसे, आप इसको शॉर्टकट ऐसे याद रख लो कि ये फिगर जब बनेगी तो उसमें कितने पार्ट बन रहे हैं, इसमें जो पार्ट बन रहे हैं वो बन रहे हैं सिक्स, बस सिक्स है तो उसमें टेन ऐड करना है, सिक्स प्लस टेन सिक्सटीन, ठीक है। बट इसको मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से इसको फाइंड आउट किया गया है। यहाँ पे देखिए इसमें छोटे छोटे जो ट्राइंगल्स हैं वो ट्राइंगल कितने बन रहे हैं, एक तो हमारी बड़ी ट्राइंगल है, ठीक है, बाकी देखिए यहाँ पे इस पार्ट को अगर हम देखें तो उसमें कितनी ट्राइंगल्स बन रही हैं, इसमें बन रही हैं तीन। इधर देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको तीन ही ट्राइंगल दिखेंगी, ठीक है, और यहाँ पे भी आपको तीन ही ट्राइंगल दिखेंगी, ठीक है, तीन इधर, तो कितनी बन गई तीन तीन छः तीन नौ, तो कितना बना यहाँ पे एक आ गया, तो ये दस ट्राइंगल तो अभी बन गई। अब हमें छः ट्राइंगल को ढूंढना है कौन कौन सी वो ट्राइंगल बन रही है। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं इस पार्ट को देखूंगा इस जगह पे, ये पार्ट जो है इससे दो छोटी ट्राइंगल बनी, ये इनको हमने काउंट नहीं किया था, दो इधर हो गई, दो सिमिलर मैनर में आपको इस साइड भी दिखेंगी।
दो इधर देखेंगे और सिमिलर ऊपर से नीचे भी आपको दो पार्ट दिखेंगे, तो कितने बन गए, दस प्लस छः सोलह, इसमें आपको आंसर देखने को मिल रहा है जो कि ऑप्शन बी, ठीक है। तो अपने स्टैंडर्ड में ही याद रख लो कि किस तरह से ये बनेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन है, देखिए इसमें कितने बन रहे हैं यहाँ पे, ये सिक्स साइड्स, यहाँ पे सिक्स छोटी ट्राइंगल बन रही है। अगर आप इस फिगर को ड्रॉ करते हैं, देखिए किस तरह से इसको ड्रॉ किया गया है, इस तरह से इसको ड्रॉ किया गया है और यहाँ पे भी आपको क्या मिल रहा है, इस तरह से ड्रॉ करके। तो मैंने दो बड़ी ट्राइंगल को जो है इसमें ड्रॉ किया है और छोटी मेरी छह ट्राइंगल्स हैं, तो कितनी बनी टोटल, टोटल आठ ट्राइंगल इसमें बनेंगी। इसके अलावा कोई भी ऑप्शन कोई भी इसमें से नहीं बन पाएगा। बट अगर हम बात करें इस फिगर की जो कि एक स्टार बनता है, तो स्टार में कितनी ट्राइंगल्स होती हैं, आपने स्टैंडर्ड में याद रखना है, इसमें इसमें आपको ट्राइंगल्स देखने को मिलेंगी दस, ठीक है। कैसे होती हैं इसमें दस, तो देखिए यहाँ पे पाँच तो ये बन गई, पाँच आपको इसमें बीच में बन रही है, जैसे कि इन दोनों को मिलाने से इधर एक ट्राइंगल बन गई। सिमिलरली इस ट्राइंगल का इसके साथ भी बन रहा है, तो दूसरी ट्राइंगल जो बन रही है वो ये बन रही है, दूसरी ट्राइंगल, ठीक है। सिमिलरली इस ऊपर वाली ट्राइंगल से ये नीचे भी ट्राइंगल बन रही है एक, ठीक है। तो कितनी बनी, तीन, ठीक है। यहाँ से देखो आप तो चार, और इस पॉइंट से भी एक जो है ट्राइंगल बन रही है, पांच ट्राइंगल बने, पांच और पांच कितनी होगी, दस ट्राइंगल इसमें बन रही है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन है जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें बॉक्स की फॉर्म में, अब आपको इसमें दो तरह से क्वेश्चन बन सकता है, ट्राइंगल को फाइंड आउट करो या सेकंड इसमें से स्क्वायर्स को फाइंड आउट करो। तो स्क्वायर्स कितने बन रहे हैं, आप देखिए यहाँ पे एक स्क्वायर ये है, एक स्क्वायर ये है, एक स्क्वायर ये और एक स्क्वायर है। मान लीजिए यहाँ पे भी एक स्क्वायर होता, कलर चेंज कर लेते हैं, मान लीजिए इधर भी एक स्क्वायर आ गया इस तरह से, तो कितने स्क्वायर्स बनते हैं। अब देखिए चार स्क्वायर पहले थे, पांचवा स्क्वायर ये बना, ठीक है। पांच के बाद अगर आप देखें इनको मिलाने से एक और एक बड़ा स्क्वायर बन रहा है बीच में, ठीक है, बीच में स्क्वायर बना और एक चार स्क्वायर्स को मिलाने से पांचों स्क्वायर और बना, ठीक है। तो इस तरह से आपको स्क्वायर काउंट कर सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच, उसके बाद एक और बड़ा स्क्वायर बन रहा है और एक ये बीच में, ठीक है। तो पाँच के बाद छः सात स्क्वायर इसमें बनते हैं। बट ट्राइंगल्स की अगर हम बात करें तो ट्राइंगल्स कितनी होती हैं, ट्राइंगल का आपने ध्यान रखना है कि इस तरह से अगर बॉक्स लाइक अगर आपको फॉर्म में मिलता है तो इसमें कितनी ट्राइंगल्स बनी, अब इसमें बनी दो ट्राइंगल्स। बट अगर बीच में से एक और लाइन दोनों तरफ से डायगोनल अगर आ जाते हैं तो कितने बनते हैं, आपने सिंपली याद रखना कि कितने इसमें पार्ट बनते हैं। चार जो पार्ट बनते हैं स्मॉलर पार्ट, उसका डबल कर दो, उसका टू टाइम्स कर दो तो कितना आएगा, ये आठ आएगा। अगर मान लो इस तरह से आ जाए ठीक है, कितने बने, one two three four five six, तो कितने बने, जो यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर है उसका टू टाइम्स किया तो कितने बनेंगे, ट्वेल्व। अगर यहाँ पे बीच में से लाइन लगा दूंगा तो एट पार्ट बनेगा, उसका डबल कितना बनेगा, सिक्सटीन। ठीक है, अब आपको सिंपलेस्ट फॉर्म में दिखता है इसमें क्वेश्चन, तो देखिए इसमें कितने बने, पहले पार्ट में बने आठ, दूसरे पार्ट में बने आठ, तीसरे में भी और चौथे में भी। ठीक है, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये दो को मिला के एक जो है यहाँ पे एक ट्रायंगल नीचे बन रही है और एक ट्रायंगल ऊपर बन रही है। ठीक है, तो पहले से आप देख सकते हैं इसमें कि बत्तीस ट्रायंगल्स तो पहले से ही थी। ठीक है, दो यहाँ पे बन गई, दो इधर बन गई, दो यहाँ पे बन गई, तो छः ट्रायंगल्स आगे बन गई, अठतीस हो गई। अब हम देखेंगे इसमें कोई हिडन ट्रायंगल तो नहीं है, तो हिडन ट्रायंगल आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से ये एक हिडन ट्रायंगल है। ठीक है, जो कि यहाँ पे बन रही है। तो कितनी बन गई इसमें, thirty two plus six, thirty eight plus one, thirty nine, तो इसमें थर्टी नाइन जो होगा आपका आंसर बनेगा, जो कि ऑप्शन ए में ही देखने को मिल रहा है। ठीक है, I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आएगा। इसमें मैंने स्क्वायर्स के बारे में भी डिस्कस किया और ट्रायंगल के बारे में भी किया। ठीक है, अब ये क्वेश्चन जो है आपको स्टैंडर्ड में देखने को मिला, पिछले साल के क्वेश्चन पेपर में भी आया था। ठीक है, कि किस तरह से जो है क्वेश्चन इसमें ट्राइंगल कितनी बन रही है, ट्राइंगल की जगह आपको काउंटिंग जो है इसमें लाइंस का भी आ सकता है, काउंटिंग स्ट्रेट लाइन। तो काउंटिंग अगर मैंने स्ट्रेट लाइन को काउंट करना है तो आपको देखो यहाँ पे कितनी मिल रही है, एक दो तीन चार, ठीक है, सिमिलरली चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, फिर नौ दस ग्यारह बारह, तो बारह मिल रही हैं इसमें। ठीक है, बारह स्ट्रेट लाइन्स है। बट अगर मुझे ट्राइंगल्स को काउंट करना है तो ट्राइंगल्स को काउंट करने के लिए आपने सिंपली याद रखना है वन टू थ्री फोर, ठीक है, इस तरफ से वन टू थ्री फोर, इसका मल्टीप्लाई कर दो इससे, वन का मल्टीप्लाई फोर से तो फोर, टू का मल्टीप्लाई थ्री से सिक्स, टू का मल्टीप्लाई थ्री से सिक्स और फोर का मल्टीप्लाई वन से फोर। ठीक है, कितने बन गए, ये बन गए ट्वेंटी। बट अब आपको क्या करना है इसमें, अब डाउनवर्ड ट्राइंगल को आपने क्या करना है इसमें चेक करना है, plus downward triangle. Downward triangle जो है वो बन रही है एक दो तीन चार पाँच छः, और एक ध्यान से देखने पे हमें ये भी मिल रही है, तो टोटल कितनी बनी इसमें, सात। आपने क्या करना है, इसको याद करना है स्टैंडर्ड में। ठीक है, इस तरह का अगर क्वेश्चन आ जाए तो डायरेक्टली इसको अप्लाई करना है। कैसे करना है, अगर आपके पास n हो दो मतलब जो हाईएस्ट नंबर होगा अगर दो है तो उसका मीनिंग है पाँच बनेगी। अगर एन हुआ तीन तो उसका मीनिंग है तेरह। अगर एन हुआ चार तो उसका मीनिंग है ट्वेंटी सेवन। अगर एन पाँच होता है तो फोर्टी एट, अगर एन छः होता है तो सेवेंटी एट। ठीक है, यहाँ तक कर लो, इतना ही क्वेश्चन आएगा, इससे ऊपर नहीं बनेगा। अगर एन सात बन रहा है, मान लो अगर सात तक ये ऊपर जा रहा है तो क्या बनेगा, उसमें बनते हैं एक सौ बारह। ठीक है, तो बस इनको याद कर लो, ये आपको क्वेश्चन को हेल्प करने बनाने में हेल्प करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, काउंट करना है हमने सर्कल्स को। तो सर्कल्स को कैसे काउंट किया जाता है, देखिए सेंटर से आपने काउंट करना है। यहाँ से देखिए कितने बने, एक दो तीन, तीन सर्कल यहाँ पे, तीन सर्कल इधर, तीन सर्कल इधर, तीन इसमें, तीन इसमें, तीन इसमें, तो कितने बन रहे हैं, तीन छः नौ बारह पंद्रह अठारह। तो अठारह सर्कल्स ऑप्शन डी जो है इसका आंसर बनेगा। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन आपको फाइंड आउट करने के लिए है कि हमें क्यूब्स को फाइंड आउट करना है। तो क्यूब्स को फाइंड आउट करने का एक तरीका होता है। देखिए जैसे मान लीजिए मैं इस तरह से एक क्यूब को यहाँ पे फॉर्म करता हूँ, ठीक है, इसी के साथ में यहाँ पे दो क्यूब्स आपको दिख रहे हैं। ठीक है, इस तरह से एक थ्री डी लाइक आपको दिखेगी ये। तो ऊपर एक बॉक्स है, नीचे दो बॉक्स हैं। अब ऐसा भी तो होगा कि ये बॉक्स किसी न किसी बॉक्स पे टिका होगा, ठीक है, ये क्यूब किसी क्यूब पे टिका होगा। तो कितने क्यूब बन रहे हैं, सामने आपको दिख रहे हैं दो। तो क्या करना है, जितने आपको क्यूब दिख रहे हैं उसको क्या करना है, उसको क्योंकि एक ही लेयर है तो टू इंटू वन कर दिया, तो यहाँ पे कितना आएगा टू। ठीक है, ऊपर देखिए यहाँ पे ये बॉक्स जो होगा ये किसी बॉक्स के नीचे होगा, तो इसके कितने लेयर होंगे, इस यहाँ पे भी दो बनेंगे, तो क्या आएगा टू इंटू वन। ये एक बॉक्स है, इसके नीचे एक बॉक्स है, तो कितना बनेगा, यहाँ पे भी टू बना, तो टोटल बॉक्स कितने बने, टू प्लस टू फोर। अब इसी तरह से हम इसको काउंट करेंगे। अब देखिए ये बॉक्स है, कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, पांच बॉक्स दिख रहे हैं, पांच की एक लेयर है तो पांच गुना एक। उसी तरह से एक दो तीन, ये तीन बॉक्स हैं, तो क्या आएगा, इसमें ऐड करें तीन गुना दो। ठीक है, कितने होंगे, इसके नीचे भी होंगे ना। आपने बस क्या करना है, इसमें एक से मल्टीप्लाई किया, इसमें दो से मल्टीप्लाई किया, इस तरह से आएगा ये दो से मल्टीप्लाई। तो ऊपर वाली लेयर को क्या करेंगे, थ्री इंटू टू, क्योंकि इसके नीचे भी सेम तरह की लेयर होगा। और ऊपर क्या आएगा इसमें, इसमें एक है तो क्या आएगा, इसमें आएगा यहाँ पे वन इंटू थ्री। ओके, तो क्या बना, इसमें बन रहा है five plus six plus three, तो कितने बने, नौ और पाँच कितने हो गए, नौ और पाँच चौदह, तो चौदह जो है इसमें क्यूब बन रहे हैं, तो चौदह इसका आंसर ऑप्शन बी बनेगा। ठीक है, I hope आपको क्वेश्चन समझ आए होंगे। ठीक है।
तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। मैंने इसमें ट्राई किया कि सभी तरह के इसमें क्वेश्चन को कवर किया जाए, ठीक है। एक बार गो थ्रू जरूर कर लेना। और that is the end of the video. Please like this video, subscribe our channel. Thank you.